नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे Cital Syp के बारे में। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Cital Syp में डाइसोडियम हाइड्रोजन सिट्रेट पाया जाता है। किसी भी कारण अगर पेशाब में जलन हो तब इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि urinarytractinfection या kidneystone जैसी कंडीशंस में। और साथ ही इस सिरप का इस्तेमाल ब्लड में यूरिक एसिड की मात्रा कम करने के लिए भी किया जाता है। यूरिक एसिड का लेवल बढ़ने के कारण kidneystone और गाउट जैसी बीमारियों का खतरा रहता है। इस सिरप को लेने के बाद अगर आपको nausea, vomiting, loose motion, abdominal pain जैसी प्रॉब्लम्स हो तो इस सिरप को ना लें। बात करें इस सिरप के डोज के बारे में, इस सिरप को पानी में मिलाकर लेना होता है। 10 एम एल दिन में 2 से 3 बार पानी में मिलाकर लेने की सलाह दी जाती है। तो यही थी कुछ जानकारी इस सिरप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Easy Knowledge को। Thank you.